नमस्कार दोस्तों, संसद हमले की बरसी वाले दिन संसद के भीतर दो लोग कलर बॉम्ब लेकर पहुंच गए। संसद को धुआं धुआं कर दिया। संसद का जीरो आवर चल रहा था, दोपहर का करीब एक बज रहा था। दर्शक दीर्घा में बैठे दो लोग कुर्सी मेजों पर उछलते हुए आगे बढ़ने लगते हैं। संसद के भीतर सारे सांसद डर जाते हैं। सबको लगने लगता है कि संसद के भीतर हमला हो चुका है। धुआं चारों तरफ फैल जाता है। राहुल गांधी भी इस अफरा तफरी के बीच खड़े हो जाते हैं। इस अफरा तफरी में स्पीकर को कुछ समझ में नहीं आया तो उन्होंने संसद की कार्रवाई दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी।
सभा की कार्यवाही दो बजे तक के लिए स्थगित की जाती है।
दोस्तों, आज से 22 साल पहले भी संसद पर हमला हुआ था और आज भी संसद पर हमला हुआ। आज से 22 साल पहले भी बीजेपी की ही सरकार थी और आज भी बीजेपी की ही सरकार है। आज से 22 साल पहले भी संसद का शीतकालीन सत्र चल रहा था और आज भी शीतकालीन सत्र ही चल रहा था। आज से 22 साल पहले भी 12 बजे के आसपास हमला हुआ था और आज भी 12 बजे के आसपास हमला हुआ। आज से 22 साल पहले कम से कम हमलावरों को बाहर ही रोक लिया गया था, लेकिन आज की सरकार में प्रदर्शनकारी संसद के भीतर ही घुस गए। क्यों ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार में असामाजिक तत्व संसद के भीतर घुस जाते हैं? दोस्तों, इस बार तो हद ही हो गई। संसद के भीतर कलर बम फेंकने वाले लोग मैसूर से बीजेपी सांसद के पास से संसद के भीतर घुसे थे। दोस्तों, संसद के भीतर और बाहर दोनों जगह पर कलर बम फेंके गए। संसद के भीतर दो लोग जो घुसे, इनमें से एक का नाम sagar sharma बताया जा रहा है और दूसरे का नाम मनोरंजन डी है। बाहर जिन दो लोगों ने कलर बम फेंके, इनमें से एक हिसार की रहने वाली लड़की जिसका नाम neelam बताया जा रहा है और लातूर का एक रहने वाला लड़का है जिसका नाम अनमोल शिंदे बताया जा रहा है। दोस्तों, ये चारों छात्र बताए जा रहे हैं। कलर बम फेंकने वाले चारों लोग तानाशाही नहीं चलेगी का नारा लगा रहे थे। मणिपुर हिंसा पर मोदी जी की चुप्पी पर नारे लगाते हुए वो सुने गए। कथित तौर पर ये लोग बीजेपी की सरकार के काम करने के तरीके से बहुत नाराज बताए जा रहे हैं। इनका किसी संगठन से अभी तक कोई संबंध सामने नहीं आया है। बीजेपी सांसद के नाम का पास इन लोगों के पास कैसे पहुंचा, बीजेपी सांसद का इसमें क्या हाथ है, इसकी जांच जरूर की जा रही है, क्योंकि बिना किसी की साठगांठ के संसद के भीतर घुसना बिल्कुल मुमकिन नहीं है। भारत माता के नारे लगाते एक प्रदर्शनकारी लड़की neelam को सुनिए।
आम जनता है, स्टूडेंट है हम, तानाशाही नहीं चलेगी, भारत माता की जय।
दोस्तों, एक तरफ अफरा तफरी मची हुई थी, गहमा गहमी का माहौल था, दूसरी तरफ गोदी मीडिया की कॉमेडी भी चल रही थी। जिस कलर स्मोक बम को जलाकर धुआं फैलाया गया था, उस कलर बम का खाली केन गोदी मीडिया के हाथों लग गया। उसके बाद गोदी मीडिया ने छीछा लेदर ही फैला दी। जिस कलर बम के कैन को सुरक्षा एजेंसियों के हाथ में होना चाहिए था, वो कलर बम के कैन अपने हाथ में लेकर गोदी मीडिया नंगा नाच करने लगी। कलर बम छीनने के लिए गोदी मीडिया एक दूसरे से छीना झपटी पर उतारू हो गई। लाइव कैमरों पर एक दूसरे से सबके सब लड़ने लगे।
एक महिला पत्रकार तो पुरुष पत्रकार से कैन छीनने के लिए मैदान में कूद पड़ी। पूरी दुनिया के सामने गोदी मीडिया ने दिखा दिया कि ये लोग किसी सेंसिटिव मामले पर रिपोर्टिंग करने के लायक बिल्कुल भी नहीं है। ये चाहते तो दूसरे पत्रकार के हाथ में मौजूद कलर बम को दिखा करके भी रिपोर्टिंग कर सकते थे, लेकिन सब कलर बम के कैन को अपने हाथ में लेकर के खतरों के खिलाड़ी बनना चाहते थे। आज की इस शर्मनाक घटना से साफ हो गया कि ये सिर्फ सरकार की आरती उतारने के काबिल ही बचे, रिपोर्टिंग ना होगी इनसे। दोस्तों, आज संसद हमले की बरसी थी। अरे आज तो सुरक्षा व्यवस्था और भी ज्यादा टाइट होनी चाहिए थी, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था बिल्कुल लीचड़ निकली। इसी तरह से आज से ठीक 22 साल पहले आज ही की तरह संसद का शीतकालीन सत्र चल रहा था। उस समय लोकसभा और राज्यसभा स्थगित हुए कुछ 40 मिनट ही बीत चुके थे। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और सोनिया गांधी जा चुके थे, बड़े नेता भी जा चुके थे। 100 से ज्यादा वीआईपी संसद भवन के भीतर मौजूद थे। सोचिए, होम मिनिस्ट्री का फर्जी स्टिकर लगाकर एक सफेद एम्बेसडर कार संसद भवन में दाखिल हुई। उसके भीतर 5 लोग बैठे हुए थे। सुरक्षा कर्मियों को चकमा देकर गाड़ी संसद भवन के भीतर घुस जाती है और उस सफेद एम्बेसडर कार के भीतर ए के फोर्टी सेवन राइफलें, ग्रेनेड लॉन्चर्स, पिस्टल, हैंडगन्स का जखीरा रखा हुआ था। पांचों आतंकियों ने बाहर निकलते ही गोलियां बरसानी शुरू कर दी। सीआरपीएफ कांस्टेबल कमलेश कुमारी आतंकियों की गोली का पहला शिकार बनती है। अगले करीब 45 मिनट तक संसद परिसर जंग का मैदान बन रहा था। उस हमले में सुरक्षा कर्मियों समेत 9 लोग मारे गए थे, 18 लोग घायल हो गए थे। गनीमत रही कि कोई सांसद इन आतंकियों का निशाना नहीं बन पाया था। नवंबर 2002 में जैश के 4 आतंकियों को पकड़ा गया, उनके खिलाफ मुकदमा चला, सभी को दोषी पाया गया। अफजल गुरु नाम के एक आतंकी को तो फांसी की सजा दी गई। अगर आपको संसद भवन का पूरा इतिहास जानना है, संसद भवन सेंट्रल विस्टा कैसे बना, उसकी पूरी कहानी जाननी है, तो अभी डाउनलोड कीजिए कुकू एफएम और यहाँ पर सुनिए संसद भवन टू सेंट्रल विस्टा की ऑडियो बुक। इस ऑडियो बुक से कई स्टोरीज के लिए मैंने तथ्य लिए हैं। आप भी नए साल के रेजोल्यूशन के तौर पर ऑडियो बुक सुनना शुरू कीजिए। कुकू एफएम पर माइथोलॉजी, बायोग्राफी, पॉलिटिक्स, हिस्ट्री जैसे विषयों पर दस हजार से भी ज्यादा ऑडियो बुक्स हैं। और कुकू एफएम की सबसे अच्छी बात क्या है जानते हैं? आप रात को सोने से पहले आराम से इस पर ऑडियो बुक सुन सकते हैं। अगर आप मेरे प्रोमो कोड PKP50 का इस्तेमाल करेंगे तो आपको पहले महीने 50% का डिस्काउंट मिलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी डाउनलोड कीजिए कुकू एफएम। दोस्तों, संसद में कलर बम फेंकने वाले लड़कों को सांसदों ने धर दबोचा। तभी पहले आदमी ने अपने जूते में छिपा हुआ कलर बम बाहर निकाला और संसद को धुआं धुआं कर दिया। इस अफरा तफरी के बीच एक बात नोटिस करने वाली यह है कि स्पीकर को मार्शल तुरंत एक लिखी हुई पर्ची देते हैं और स्पीकर उसे देख करके कहते हैं कि संसद की कार्रवाई को 2 बजे तक के लिए स्थगित किया जाता है। दूसरी बात नोटिस करने वाली ये भी है कि इतनी बड़ी घटना घटित हुई और स्पीकर बिल्कुल निश्चिंत दिखे। लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों के स्पीकर्स के चेहरों के भाव बिल्कुल ऐसे ही दिख रहे थे जैसे कुछ हुआ ही ना हो।
Let us give some time.
No, no, time.
यहाँ लोगों की जान जा रही है और टाइम दो बोल रहे हैं।
उस धुएं की कोई ऐसी चिंता का विषय नहीं, उसकी प्रारंभिक ठीक से जांच कर ली गई है।
दोस्तों, जब जब देश में आतंकियों ने हमला करने की कोशिश की, तब तब राष्ट्रवाद का गाल बजाने वाले बीजेपी की सरकार पूरी तरह से फेल साबित हुई। पुलवामा में पूरी तरह से फेल साबित हुई। उरी में जब आतंकियों ने हमला किया तब ये सरकार फेल रही। 2001 में आज ही के दिन जब संसद पर हमला हुआ था तब भी सरकार पूरी तरह से फेल साबित हुई थी। वो तो भला हो बहादुर जवानों का जो देश की सुरक्षा के लिए संसद में सीना तान कर खड़े हो गए थे। आज संसद में छात्र बताए जा रहे चार युवक घुस गए। दो संसद के भीतर कुर्सी मेज पर तांडव करते रहे, सांसदों पर कलर बम फेंक रहे थे और दो बाहर कलर बम फेंक रहे थे। कलर बम की जगह असली बम भी तो हो सकता था। ये तो है राष्ट्रवादियों की सुरक्षा व्यवस्था, जिसमें एक राष्ट्रवादी बीजेपी सांसद के नाम पर पास लेकर संसद के भीतर ये लोग घुस गए। दोस्तों, ये जो आप जूता देख रहे हैं ना, इसी जूते के भीतर ये वाला कलर बम छुपा कर लाया गया था। किसी को कानों कान खबर तक नहीं हुई। नई संसद का उद्घाटन करते समय बड़ी-बड़ी बातें की जा रही थी, सुरक्षा को लेकर के बड़े-बड़े ढोल पीटे जा रहे थे, लेकिन सुरक्षा की बातें बिल्कुल जुमला निकली जुमला। देश का सबसे बड़ा लोकतंत्र का मंदिर सुरक्षित नहीं है तो बाकी की बातें क्या ही की जाए। लोगों ने सरकार देश चलाने के लिए चुना है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री तक सब पार्टी चला रहे हैं। स्मोक बॉम्ब लेकर के घुसने वाले अगर ये इस देश के छात्र हैं तो सरकार के लिए तो दो तरफा शर्म की बात है। और वो इसलिए क्योंकि अगर ये छात्र हैं तो इनकी नाराजगी इस स्तर तक क्यों बढ़ गई कि उन्हें संसद में कलर बॉम्ब लेकर के कूदना पड़ा, कि इनको अपनी बात कहने के लिए संसद में इस तरीके से सामने आना पड़ा, ये सोचना पड़ेगा। और दूसरी बात यह है कि अगर छात्र संसद में इतनी आसानी से घुस सकते हैं तो फिर हाल तो वही है, अंधेर नगरी चौपट राजा। सरकार हम देश चलाने के लिए नहीं, चुनाव लड़ने के लिए चुनते हैं, बिल्कुल ऐसा ही दिखाई देने लगा है। और इस देश का गोदी हो चुका मीडिया, बीजेपी की रैली, बीजेपी के शपथ ग्रहण समारोह, मोदी का कार्यक्रम, पूरी रिपोर्टिंग बड़े जिम्मेदारी से करता हुआ दिखाई देता है, एक एक शब्द बिल्कुल चुन चुन कर इस्तेमाल करता है, लेकिन सेंसिटिव मुद्दों पर आज कॉमेडी करता हुआ दिखाई दिया। अभी के लिए तो इस वीडियो में इतना ही। चलते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।